सदर पुलिस थाना क्षेत्र अंतर्गत आने वाले सदर फ्लाईओवर से एक भयानक सड़क दुर्घटना की जानकारी आगे आ रही है, जहां तेज रफ्तार कार ने दोपहिया सवारों को उड़ा दिया, जहां एक की मौके पर ही मौत हो गई तो दूसरे को इलाज के दौरान मृत घोषित किया गया। सदर फ्लाईओवर पर दुर्घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही है। अब एक कार चालक ने बाइक पर सवार दो लोगों को उड़ा दिया, जहां एक व्यक्ति पुल से नीचे जा गिरा और दूसरा बुरी तरह जख्मी हो गया। पुल से नीचे गिरे व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरे को उपचार के दौरान मृत घोषित किया गया। मृतकों में गोराबा मैदान ओल्ड बगड़गंज निवासी पवन ईश्वर झाड़े और दहीपुरा उनखाना निवासी अनुत्तर गणपत शंभरकर का समावेश है। पुलिस ने कार क्रमांक एम एच चालीस जी एम सात आठ दो तीन के चालक भोरीनगर हुड़केश्वर निवासी अमोल अरविंद गढ़वे के खिलाफ मामला दर्ज किया है। जानकारी के अनुसार पवन और अनुत्तर सोमवार की शाम साढ़े पाँच बजे के दौरान मोटरसाइकिल क्रमांक एम एच इकतीस सीई छह तीन छह छह पर सदर फ्लाईओवर से काटोल रोड की ओर जा रहे थे। इस दौरान मानकापुर से सदर की ओर जा रहे अमोल ने वाई पॉइंट पर तेज गति में लापरवाही से वाहन चलाते हुए बाइक को जोरदार टक्कर मार दी। टक्कर इतनी भयानक थी कि अनुत्तर बाइक से उछलकर नीचे आ गिरे। वहीं पवन भी काफी दूर तक घसीटते गए। अनुत्तर के नीचे गिरने से हड़कंप मच गया। वाहनों की टक्कर की आवाज सुनकर लोगों को समझ गया कि फ्लाईओवर पर हादसा हुआ है। नागरिकों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। पास खड़े ऑटो चालक मदद के लिए दौड़े। खबर मिलते ही सदर थानेदार संजय मेंढे और एपीआई सुधीर कोड़ापे अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचे। अनुत्तर की मौके पर ही मौत हो चुकी थी। जख्मी पवन को उपचार के लिए मेयो अस्पताल में ले जाया गया। कुछ देर बाद डॉक्टरों ने उन्हें भी मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने अमोल के खिलाफ विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया है। सदर फ्लाईओवर का वाई पॉइंट सुरक्षा के लिहाज से खतरनाक होता जा रहा है, जहां सुरक्षा की दृष्टि से नकेल कसना आवश्यक हो गया है, नहीं तो यह कई परिवारों के उजड़ने का सबब बन सकता है, जो कि काफी चिंतनीय स्थिति है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।